हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग के साथ जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर कर रहा हूँ और ये जीके का सेट फर्स्ट है। और जैसे कि आप सभी को पता है कि आरआरबी एनटीपीसी का, ठीक है, एनटीपीसी का जो है एग्ज़ाम आपका लगभग जो कि एंड ऑफ अगस्त या सितंबर में होने वाला है ना, तो उसको ध्यान में रखते हुए अब समय आपके सामने काफ़ी कम बच रहा है। तो ऐसे में आपके सामने जो जीके का इम्पोर्टेंट सेक्शन होगा, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से स्कोर कर सकते हैं, इसी के ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ पे जीके का सेट शुरू किया है। और जब तक एग्ज़ाम चलता तक नहीं, जब तक एग्ज़ाम नहीं आ जाता तब तक एक सीरीज जो है set one, set two, set three करके आता रहेगा। और इसका जो है आपका pdf की बात मैं करूँ तो इसका pdf के लिए आप हमारे जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसका pdf के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और टेलीग्राम का जो है लिंक मैं इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप डायरेक्ट एक्सेस करके इसका pdf आप Download करके आप वहां पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो फर्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन देख रहे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि चौबीस पहियों के साथ सूर्य देवता के रथ के रूप में कौन सा मंदिर बनाया गया है, ठीक है। तो देखिए सूर्य देवता का मंदिर की बात यहाँ पे की जाए तो इस मंदिर का नाम है कोणार्क का सूर्य मंदिर, है ना। कोणार्क का सूर्य मंदिर या कोणार्क टेम्पल कहते हैं, जो कि कहाँ पे है, ये उड़ीसा में है ना। कहाँ पे, ये उड़ीसा में है, ठीक है। पहला चीज़ तो ये इंपॉर्टेंट इसका ये चीज़ हो गई कि चलो भाई कोणार्क मंदिर के बारे में तो आप जान लीजिए। फिर कोणार्क मंदिर है कहाँ, तो कई बार एग्जाम में ये पूछा जाता है उड़ीसा में। और ये किसके द्वारा बनवाया गया तो, तो नरसिंह, ठीक है, नरसिंह प्रथम, नरसिंह देव प्रथम के द्वारा ये बनवाया गया था, है ना। तो ये एक फैक्ट के रूप में यहाँ पे जानेंगे इसको, ठीक है। तो देखिए कई बार एक क्वेश्चन में काफ़ी सारा फैक्ट होते हैं, उसको भी जानना ज़रूरी होता है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें बहुत सारी चीज़ आपको जानने को मिलेगा। देखिए जैसे विटामिन ए को किस नाम से जाना जाता है, तो ठीक है ना, विटामिन ए को हम क्या किस नाम से जाने जाते हैं, रेटिनॉल से, ठीक है। ये तो ठीक है, हम मुझे पता चलिए। लेकिन ये विटामिन ए के अलावा यहाँ पे जैसे थायमिन है, राइबोफ्लेविन है, कैल्सीफेरॉल फेरॉल है, किसको कहते हैं ना। तो देखिए थायमिन की अगर बात करें तो विटामिन बी वन, ठीक है, विटामिन बी वन को क्या कहते हैं, थायमिन, जिससे कि आप बेरी बेरी रोग होता है, इसकी कमी से क्या हो जाता है भाई, आपको बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है। कई बार एग्जाम में इस तरह से पूछा जाता है भाई बेरी बेरी नामक रोग है किस विटामिन की कमी से होता है, तो वो है बी वन या फिर थायमिन, है ना। अब यहाँ पे है, आगे बढ़ते हैं राइबोफ्लेविन। राइबोफ्लेविन जो है कौन से विटामिन की बात हो रही है यहाँ पे, राइबोफ्लेविन किसको कहते हैं, जो इसका जो यहाँ पे जो रासायनिक नाम जिसको कहते हैं, केमिकल नेम कहते हैं, विटामिन बी टू को कहते हैं राइबोफ्लेविन। और इसमें क्या होता है भाई, विटामिन बी टू की कमी से आपका त्वचा का फटना जैसी बीमारी हो जाते हैं, आंखों का लाल होना, है ना, इस तरह का बीमारी होता है, ठीक है। आँखों का क्या होना, आँखों का लाल होना, है ना, फिर या कह सकते हैं त्वचा फटना, ऐसी बीमारी इसकी कमी से होता है। अब आते हैं कैल्सीफेरॉल। कैल्सीफेरॉल किसको हम क्या कहते हैं, इसको विटामिन डी को कहते हैं क्या, कैल्सीफेरॉल, है ना। आंसर तो आपका सी होगा, रेटिनॉल होगा, लेकिन इसका जो बाकी जो तथ्य है उसके भी जाने, तो थायमिन बी वन को कहा जाता है, बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है, विटामिन डी को क्या कहा जाता है, कैल्सीफेरॉल। अब देखिए इसमें दो चीज़ होता है, एक तो रिकेट्स होता है, एक बीमारी है ना आपका, क्या होता है रिकेट्स, रिकेट्स वाला बीमारी होता है जो कि किसमें होता है, बच्चों में होता है ज़्यादातर, ठीक है, बच्चों में होता है, एक नोट कर लीजिएगा यहाँ से। दूसरा एक और पॉइंट इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑस्टियो मलेशिया, ठीक है, ऑस्टियो मलेशिया है ना, ये जो होता है ना वो क्या होता है कि वयस्क में होता है, वयस्क में होता है। तो बच्चों में होता है क्या भाई, रिकेट्स। और बड़ा की बात करें जो वयस्क हो जाते हैं उनमें कौन सा होता है, ऑस्टियो मलेशिया, ठीक है। तो विटामिन डी का तत्व में ये चीज़ आपको और भी इंपॉर्टेंट चीज़ जानने को बन गया। तो यहाँ पे विटामिन ए का किस नाम से जाना जाता है, रेटिनॉल। बाकी जो थायमिन को कहते हैं बी वन, राइबोफ्लेविन को कहते हैं बी टू, कैल्सीफेरॉल को कहते हैं विटामिन डी को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन है देखते हैं कि कुछ जड़ें जिन्हें क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, जो मूल के अलावा, ठीक है, किसी अन्य अंग से उत्पन्न होता है। भाई जो मूल है उनका जो मेन रूट है उसके अलावा किसी और जगह से अगर वहाँ से उत्पन्न होता है जड़, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं आकस्मिक जड़ें, ठीक है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया भाई जो मेन रूट से तो जड़ निकलता ही निकलता है, लेकिन उसके अलावा किसी और भी हिस्से से जो जड़ निकलता है उसे कहते हैं आकस्मिक जड़ें, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन पे कि मकरिया प्राणी वर्गीकरण किस वर्ग में आती है, है ना। तो मकरिया है जो आती है अर के, है ना, अरेक्निड्स, अरेक्निड्स जो है यहाँ पे आपका क्लासिफिकेशन में आता है यहाँ पे। और इसके बारे में और अगर जानने की बात हम करें, ठीक है, अरेक्निड्स के बारे में जानने की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो देखिए अरेक्निड्स किस फाइलम से बिलोंग करता है, ये ऑर्थोपोडा से बिलोंग करता है, ठीक है ना, ऑर्थोपोडा फाइलम से, ठीक है। और यहाँ पे जो ऑर्थोपोडा में होते हैं वो क्या होते हैं, अष्ट मीन्स कि आठ पैर वाले जो होते हैं मक-, कीड़े मकोड़े, ठीक है, पैर वाला जिसको हम लोग इसमें देखते हैं। अर्कनिड्स, अर्क अरेक्निड्स में जो होते हैं मकड़ियाँ आती हैं और ये फाइलम आर्थ्रोपोडा में होता है और आठ पैरों वाले समूह इसमें आते हैं, क्लियर। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित तत्वों में से किसका गलनांक सबसे कम है। तो देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन काफ़ी आपको हेल्प कराएगा चीज़ें और जाने के लिए। सबसे देखिए सबसे कम गलनांक वाला जो इसमें आंसर होगा वो आपका होगा यहाँ पे ब्रोमीन, ठीक है, आंसर जो होगा ब्रोमीन। अब कुछ कुछ इसके बारे में और जान लेते हैं, जैसे ब्रोमीन का जो होता है सिंबल क्या होता है, बी आर लिखा जाता है, है ना। और इसका अगर एटॉमिक नंबर की बात करें तो थर्टी फाइव होता है, क्लियर। लेड की बात करें तो लेड को हम क्या लिखते हैं, पी वी लिखते हैं, है ना। इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, थर्टी एटी टू। जिंक की बात करें तो जेड एन लिखते हैं, इसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, थर्टी। कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम को सी ए लिखते हैं और इसका एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी, है ना। तो क्वेश्चन ये आता है, कई बार आपको पूछा जाता है भाई लेड का जो एटॉमिक नंबर क्या है, एटी टू, या जिंक का एटॉमिक नंबर पूछ दिया जाएगा थर्टी, या कैल्शियम का ये पूछ दिया जाएगा ट्वेंटी। अब ब्रोमीन का तो इसका आंसर ही है थर्टी फाइव, ठीक है। अब इसका कई बार इलेक्ट्रॉनिक जो कन्फिगर पूछ दिया जाएगा, जैसे ब्रोमीन की बात करें, ठीक है, ब्रोमीन की बात करें तो दो आठ अठारह सात होता है ना, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है तो उसको मैं बता रहा हूँ। जिंक की बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो इसका क्या होगा, दो आठ अठारह दो, ये एग्जाम में पूछा जाता है भाई, इसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है। कई बार इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगर आपसे पूछ दिया जाता है। फिर कैल्शियम की बात करें तो यहाँ पे दो आठ आठ दो, ठीक है, इसे ज़रूर आप नोट कर लीजिए या रट लीजिए, जैसे भी कर लीजिए। तो ये चीज़ एक क्वेश्चन में देखिए तीन तथ्य और मिला, एक तो आंसर है ही आपका, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वाद थोड़ा इथेन गैस का होता है, मीन्स कि यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा लिखने में मिस्टेक हो गया कि इथेन गैस का स्वाद कैसा होता है, है ना। इथेन गैस का स्वाद कैसा होता है, इथेन गैस का जो होता है स्वाद मीठा होता है। क्वेश्चन पे मत ध्यान दीजिए, क्वेश्चन थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, लेकिन यहाँ पे जो तथ्य है उसको समझिए कि इथेन गैस का जो होता है स्वाद कैसा होता है, मीठा होता है। और इथेन गैस का अगर हम यहाँ पे फार्मूला की बात करें तो क्या होता है, सी टू एच सिक्स, ठीक है, सी टू एच सिक्स कहते हैं। और ये अल्कने, अल्केन ग्रुप में ये आता है, ठीक है, अल्केन ग्रुप में आता है। ये कलरलेस भी होता है, सबसे पहले जाने कलरलेस होता है, ऑडोरलेस होता है, और ये मीठा होता है। तीन चीज़ इसमें होते हैं, है ना। इथेन गैस अल्केन ग्रुप में ये आता है, अल्केन ग्रुप की बात करें तो इथेन अल्केन ग्रुप का आता है, और अल्केन ग्रुप का एक फार्मूला था जिसके आधार पे ये यहाँ पे जो हम इसका फार्मूला लिखते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए अल्केन का जो होता है फार्मूला क्या होता है, नोट कर लीजिएगा, C N H two N plus two, ठीक है, C N H two N plus two, इसी फॉर्मूले पे ये बेस्ड है। तो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया भाई अल्केन का जो फार्मूला क्या होता है, नोट कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आते हैं कंप्यूटर विज्ञान में रोम का विस्तारित रूप क्या है, मीन्स कि रोम का फुल फॉर्म क्या है। रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, रीड ओनली मेमोरी। और ऑप्शन होगा यहाँ पर रीड और नहीं, रैंडम ओनली मेमोरी नहीं होगा, बल्कि रीड ओनली मेमोरी। यहाँ पर रीड लिखा गया, यहाँ पे आप क्या कर लीजिएगा, यहाँ पे रीड कर लीजिएगा, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन होगा। तो देखिए एक होता है रोम होता है, एक आ, आपका और होता है रैम, ठीक है, रैम होता है जिसको कहते हैं रैंडम, रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, ठीक है। दोनों में डिफरेंस भी थोड़ा जान लीजिए। देखिए रीड ओनली मेमोरी में क्या होता है कि जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं, सा-, साधारण भाषा में जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं, ठीक है, और आप कुछ उसमें टाइप कर रहे होते हैं, क्लियर, अगर आप उसे सेव कर देते हैं तो देखिए कहाँ सेव हो जाता है आपका, रोम में, है ना। अब देखिए अभी मैंने रोम के बारे में बताया कि जब कंप्यूटर ऑन करते हैं कोई चीज़ लिखते हैं और सेव करते हैं तो वो आपका रोम में सेव हो जाता है। तो वो क्या होता है कि वो लिखा हुआ चीज़ आपको कंप्यूटर ऑफ होने के बाद भी वो ख़त्म नहीं होता है, ठीक है, वो डाटा आपका पास होता है। लेकिन रैम की अगर हम बात करें तो रैम में क्या होता है, अगर आप सिस्टम कंप्यूटर ऑन है और कुछ लिख रहे हैं, अगर आपका लाइट कट जाता है, लाइट ऑफ हो जाता है, तो लिखा हुआ जितना भी कंटेंट है वो डाटा इरेज हो जाता है। इसे कहते हैं रैम, जो कि उस वक्त रैम पे लिख रहे होते हैं, ठीक है। वो कौन सी मेमोरी पे लिख रहे होते हैं, आप रैम पे लिख रहे होते हैं, जिसकी वजह से होता है, होता है अगर लेकिन सेव कर दे तो वो रोम पे सेव हो जाएगा, जो कि रीड ओनली मेमोरी होता है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते सवाल पे कि निम्नलिखित में कौन सा केरल का लोक नृत्य नहीं है? तो भाई कथकली भी है, थुलाल भी है, कायोकोत की कली भी है, लेकिन चप्पेली नहीं है, चप्पेली नहीं है। नोट कर लीजिएगा, इसका ऑप्शन जो होगा आंसर होगा ये टी नंबर ऑप्शन होगा, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सी प्रक्रिया वर्षा होने के लिए जिम्मेदार है? वर्षा होने के लिए कौन सी प्रक्रिया जिम्मेदार है भाई? छानना बिल्कुल नहीं, छानना बिल्कुल नहीं होगा, संघनन तो होगा लेकिन ये कंडेंसेशन भी होना चाहिए, क्लियर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में? ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया, एसएससी की अगर बात करें तो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया, रेलवे में भी पूछा गया क्वेश्चन। तो बस इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका यहाँ पे असम, ठीक है। मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? असम में है, नोट कर लीजिएगा, ठीक। अब नेक्स्ट है फिल्म सुल्तान का जग घूमिया या, या जग घूमिया गीत किसने लिखा? खैर ये क्वेश्चन तो अब मुझे नहीं लगता है पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी जान लीजिए, ठीक है। कई बार फिल्म जगह से भी कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आंसर होगा राहत फ़तेह अली खान। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संगमरमर किस एक कायांतरित चट्टान है, किसका एक कायांतरित चट्टान है? तो वो होगा चूने का पत्थर, ठीक है, चूने का पत्थर होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे भी है कि चंबल नदी के तट पर कौन सा शहर है? भाई अहमदाबाद की बात करें तो ये साबरमती पे है, कहाँ पे? साबरमती पे है, साबरमती नदी पर है ना। आगे बढ़ते अयोध्या की बात करें तो ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा भी गया कि सरयू नदी पर है, ये भी नहीं। बद्रीनाथ की बात करें तो ये अलकनंदा नदी पर है, किस पे है? अलकनंदा नदी पर है। तो बच गया कौन सा? कोटा आपका चंबल नदी पर है, ये क्या है? चंबल नदी पर है, आंसर होगा डी कोटा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट, तराइन का युद्ध पृथ्वीराज चौहान और किनके बीच में लड़ा गया? भाई तराइन का युद्ध दो बार हुआ है, एक तो ग्यारह सौ इक्यानवे में और एक बार ग्यारह सौ जो है बिरानवे में, ठीक है, दोनों टाइम हुआ है। और दोनों किसके बीच हुआ भाई? पृथ्वी राज चौहान और किसके साथ? गोरी के साथ, है ना? मोहम्मद मुहम्मद मुहम्मद किसके साथ? गोरी के साथ। इसमें भी सेम रहा है, सेम चीज़। तो ग्यारह सौ इक्यानवे भी किसके साथ रहा? पृथ्वीराज चौहान तो ठीक था, साथ ही साथ मोहम्मद गोरी के साथ हुआ था, है ना? लेकिन अगर बात करें उन्नीस सौ ग्यारह सौ इक्यानवे में तो कौन जीता था भाई? पृथ्वीराज चौहान जीता था। और दूसरी बात की बात करें तो कौन जीता था? इसमें गोरी जीता था, ठीक है? याद रखिएगा, ग्यारह सौ इक्यानवे वाले जो युद्ध हुआ था उसमें पृथ्वीराज चौहान जीता था, ये जीता था। और सेकंड वाले में फिर दोनों के साथ लड़ाई हुई थी, लेकिन कौन जीता था इस बार? गोरी जीता था। क्लियर? चलिए, तो यहाँ पे जो आंसर होगा मोहम्मद गोरी होगा, है ना? तो गाइज यहाँ पे इस सेट वन यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो होगा सेट टू। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट एक बार करके हमें बताना ज़रूर, और इसका लिंक मैं टेलीग्राम ग्रुप का दे दूंगा जहाँ से इसका pdf आप Download कर लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर जरूर कर देना, एग्जाम में सभी को हेल्प मिलेगा। और बस इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.